नमस्कार, मैं राखी और आप देख रहे हैं News31 Uttarakhand. और आज हमारे साथ इस खास बातचीत में स्टूडियो में मौजूद हैं बागेश्वर कपकोट के पूर्व विधायक और वर्तमान में कांग्रेस के महामंत्री ललित फर्स्वाण जी, जिनसे हम जानेंगे कि 2022 में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर उनकी क्या तैयारियां हैं और उनकी क्या रणनीतियां हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस खास बातचीत की। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका हमारे इस चैनल में।
नमस्कार, धन्यवाद।
सर, सबसे पहले तो मैं आपसे यही जानना चाहूंगी कि 2022 के आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर आपकी क्या तैयारियां हैं?
नहीं, इस समय हम लोग सबसे पहले तो आपके जो News31 चैनल है, पहले तो आप, आप सब लोगों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, धन्यवाद करता हूँ आप सब लोगों का कि आपने चैनल में बुलाकर मुझसे क्षेत्र की समस्याओं से और 2022 में कैसे हम सब लोग फेस कर रहे हैं उसके संबंध में यहाँ पर बुलाया, तो आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद है।
जी, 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 जी।
और आप जहाँ तक आपने पूछा 2022 को हम कैसे फेस कर रहे हैं, तो इस समय कांग्रेस बड़े आक्रामक रूप पर चुनाव लड़ रही है।
जी, जी, जी,
विशेषकर जो है कांग्रेस के जो अभी प्रदेश के प्रभारी हैं आदरणीय देवेंद्र यादव जी और पूर्व मुख्यमंत्री जी हैं हरीश रावत जी, प्रदेश के अध्यक्ष प्रीतम सिंह जी हैं, लगातार लोगों के बीच में जनसंपर्क जनसंवाद करके लोगों को जन जागृत कर रहे हैं।
जी, जी, जी,
और जो क्षेत्र के मुद्दे हैं उन मुद्दों को मैनिफेस्टो में रखकर कांग्रेस 2022 का चुनाव लड़ेगी और स्थानीय मुद्दों को प्राथमिकता देते हुए कांग्रेस की अपनी भविष्य की रणनीति रहेगी।
जी, जी, जी। आपके क्या मुद्दे हैं 2022 के चुनाव को लेकर?
मेरे, मेरे तो शिक्षा सबसे प्रमुख मुद्दा है।
जी, जी,
जब मैं कपकोट विधानसभा की जहाँ तक आप बात कर रहे हैं तो मैं कपकोट में, अ, शिक्षा सबसे प्रमुख मुद्दा है।
जी,
और दूसरी सड़क को हम सब लोग प्राथमिकता से देख रहे हैं उस क्षेत्र में, जिन सड़कों को हमने अपने कार्यकाल में स्वीकृत करा था, आज तक उन सड़कों पर राज्य की जो डबल इंजन की सरकार है उनके द्वारा कोई काम स्थापित नहीं किए गए, जिससे लोगों में बहुत बड़ा आक्रोश है।
जी, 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 जी,
और जो, अ, जिला हेडक्वार्टर की सड़कें हैं उन सड़कों में अभी तक क्षेत्रीय विधायक जी द्वारा जब डामरीकरण या, अ, अन्य काम नहीं करवाए जाते तो जनता कहीं ना कहीं आक्रोशित होती है।
जी,
तो इन्हीं मुद्दों को लेकर हम जनता के बीच में 2022 में जाएंगे।
जी, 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 जी। सर, देखा जाता है कि आपकी पार्टी में कई मतभेद चल रहे हैं और कई गुटबाजी नजर आ रही है, तो उसे लेकर आप क्या देखते हैं, क्या समझते हैं, कितने आश्वासित हैं आप?
ना, ऐसा तो नहीं है।
जी,
देखो, जिस घर में सयाने भी होते हैं तो बात रखने का एक लोकतंत्र का तरीका है, और कांग्रेस तो विचारों की एक पार्टी भी है।
जी, जी।
अपनी बात को रखने में लोगों को लगता है कि भाई इस घर में दरवाजे खटक रहे हैं, इस घर में लड़ाई झगड़ा हो रहा है, ऐसा नहीं है।
सर, जी, जी। सर, गुटबाजी तो है, गुटबाजी तो है सर।
नहीं, नहीं, ऐसा कोई
सर, एक गुट बोल रहा है कि मुख्यमंत्री हरीश रावत के चेहरे पर आप चुनाव लड़िए। वहीं एक गुट बोल रहा है कि नहीं, अभी तो कोई चेहरा चुनाव किसी चेहरे पर लड़ा नहीं जाएगा।
नहीं, पूर्व में ऐसा कोई नियम नहीं था कि भाई चेहरे के तौर पर चुनाव लड़ें, लेकिन पिछले एक दो चुनाव में कांग्रेस की परंपरा रही कि चेहरे को घोषित करके चुनाव लड़े गए।
जी। जी। जी।
तो इस समय तो पूरे उत्तराखंड की आम जनता की जनभावना है कि हरीश रावत जी की नहीं, हरीश रावत जी हमारे चेहरे थे।
सर पिछले चुनाव में भी आपका कोई चेहरा नहीं था।
हरीश रावत हरीश रावत जी हमारे चेहरे थे।
पिछली बार आपके हरीश रावत जी चेहरे थे।
हरीश रावत जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ा गया था।
जी।
भले ही ग्यारह पा आए, उसमें भाई पूर विजय बहुगुणा जी तो पार्टी छोड़ के चले गए, तो उस समय तो कोई ऐसी बात नहीं थी।
सर विजय बहुगुणा। जी। लेकिन सर चुनाव तो उन्होंने ही लड़ा था मतलब, और बाद में हरीश रावत को वैकल्पिक तौर पर रखा गया था मुख्यमंत्री के रूप में।
नहीं नहीं, पिछला 2017 का चुनाव तो हरीश रावत जी के वो तो 2012 पर है, कांग्रेस मजबूत थी तो हरीश रावत जी को लोग आस कर रहे थे कि भाई हरीश रावत जी मुख्यमंत्री बनेंगे।
जी। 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 जी।
उस समय विजय बहुगुणा जी को बनाए वो अलग बात थी, लेकिन लोगों की मंशा थी कि 2012 में भी हरीश रावत जी को एक बार कांग्रेस बनाएगी करके, और आपदा के समय हरीश रावत जी को मुख्यमंत्री बनाया गया तो उन्होंने अपने को स्थापित करने का प्रयास भी करा और जनता के बीच में उन्होंने जितने काम करे, बाबा केदार तो आज जो आपके सामने दिखती है वो हरीश रावत जी की इतनी बड़ी शक्ति और सामर्थ्य थी कि उन्होंने लगातार लगातार रास्ते को जनसंपर्क को बनाकर स्थापित करा, पूरे रास्तों को स्थापित करने का प्रयास करा, पूरे काम वहाँ पर करे।
अच्छा। जी। जी जी। जी।
तो, तो आज हमको दिखता है कि भाई हरीश रावत जी अभी भी जो है लोगों के दिलों और दिमाग में आज भी जो है 2022 के चुनाव में भी लोगों के बीच में स्थापित है।
जी जी। मतलब सर आपके हिसाब से 2022 का जो मुख्यमंत्री का चेहरा होगा वो हरीश रावत होंगे। तो आप सर सीधे सीधे हाई कमान के फैसले को चुनौती दे रहे हैं आप?
बिल्कुल हम कोई चुनौती नहीं दे रहे हैं, हम, हम तो
जी सर, चुनाव अभी कुछ टाइम पहले ही सर चमोली में एक बैठक हुई थी, उस बैठक में खुद राजेंद्र शाह जी ने ये चीज़ कबूली थी कि पार्टी हाईकमान ने अभी तक किसी भी चुनाव पर मुख्यमंत्री का जो चुनाव है वो लड़ने से मना किया है, अभी तक कोई चेहरा घोषित नहीं किया गया है कि इस चेहरे पर चुनाव होगा, और आप कह रहे हैं कि हरीश रावत के चेहरे पर चुनाव होगा, तो उसे लेकर
ये, ये मैं नहीं कह रहा, ये पूरी क्षेत्र की लोगों के बीच की जनभावना है।
जी सर, यानी कि गुटबाजी अभी भी है।
ये, ये, ये गुटबाजी नहीं है, ये लोगों की जनभावना है।
जी जी
अगर आप आज भी आम जनता के बीच में सर्वेक्षण कराएंगे, चाहे वो किसी भी राजनीतिक दल का व्यक्ति है, तो एक सोच लोगों के दिलों और दिमाग से निकलेगी कि भाई हरीश रावत जी इस समय एक बार 2022 में मुख्यमंत्री होनी चाहिए, क्योंकि लोगों ने त्रिवेंद्र सिंह जी का कार्यकाल भी देख लिया, अब एक हफ्ते से तीरथ सिंह साहब का भी कार्यकाल देख रहे हैं और कैसे उनके द्वारा स्टेटमेंट दिए जा रहे हैं, तो लोग तुलना कर रहे हैं कि भाई इस समय इस उत्तराखंड को एक बार हरीश रावत जी की और ज़रूरत है।
जी। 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 और ज़रूरत है।
तो लोगों की डिमांड है, ये कोई पार्टी की डिमांड नहीं है कि भाई हम लोग कह रहे हैं, आम जनता की डिमांड है, आम जन, आम जनमानस की डिमांड है।
जी जी।
आम जनमानस चाहता है कि एक बार हरीश रावत जी को और मुख्यमंत्री बनाया जाए, जो पर्वतीय क्षेत्रों में और जो मैदानी क्षेत्रों में, जो तराई के क्षेत्रों में जो काम होने हैं विकास के, उन कामों को गति दे सके।
जी।
इसके लिए हरीश रावत जी की ज़रूरत पूरे उत्तराखंड को है।
ओके। जी सर, इस बार चुनावी दौड़ में आम आदमी पार्टी भी है, क्या लगता है कि कांग्रेस के लिए कितनी बड़ी चुनौती होगा?
नहीं, कांग्रेस के लिए कोई चुनौती नहीं है, क्योंकि जितने भी आम पार्टी में मुझको दिख रहा है वो ज़्यादातर भारतीय जनता पार्टी के लोग जा रहे हैं और वो वो लोग जा रहे हैं जो भाजपा से असंतुष्ट हैं या जिनकी अभी तक उनकी अपनी डबल इंजन की सरकार में कोई ज़्यादा तवज्जो नहीं मिल पाई, तो वही लोग जहाँ तक ज़्यादातर लोग आप पार्टी को ज्वाइन कर रहे
जी। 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 जी जी सर, लेकिन ज़्यादातर कांग्रेस के लोगों ने आम आदमी पार्टी ज्वाइन की है।
हैं। ये कहीं अपवाद हो सकते हैं, अपवाद हो सकते हैं।
अपवाद, हाँ तो सर मतलब वो लोग भी कांग्रेस से खुश नहीं थे जिन्होंने आम आदमी पार्टी को चुना।
हम तो पाँच साल से, चार साल से हम सरकार में ही नहीं है, तो फिर लोग सत्ता की ओर जाएंगे, जो सत्ता से असंतुष्ट हैं वही लोग तो दूसरी पार्टी को ज्वाइन करेंगे।
जी। जी। मतलब वो इस, इसलिए वो इस उम्मीद में वो जा रहे हैं कि आम आदमी पार्टी इस बार सत्ता में आएगी।
हम ऐसा नहीं है, देखो लोग
जी अभी आपने कहा ना कि हम सत्ता में नहीं हैं और लोग छोड़ करके जा रहे हैं कि सत्ता की ओर जाया जाए।
नहीं, मैं मैंने ये नहीं कहा, मैं ये कह रहा हूँ कि भी जो लोग इस समय सत्ता के करीब थे उनको लगता है कि भाई हमारी अप्रोच अपनी राजनीतिक पार्टी में नहीं हो पा रही है, तो वो लोग अपना लाभ देख रहे हैं।
जी। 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 जी।
तो वो लोगों को लग रहा है कि भाई जैसे जो शाइनिंग इंडिया की बात अटल बिहारी वाजपेयी जी के समय चलती थी, महाजन साहब दिखाते थे, वही शाइनिंग इंडिया इस समय जो है आप पार्टी ने पूरे उत्तराखंड के लोगों को दिखा रखा है।
जी। जी। जी।
भाई केजरीवाल मॉडल है, दूसरा मॉडल है, ये उत्तराखंड के परिप्रेक्ष्य में मुझको नहीं लगता कि भाई ये हम उस मॉडल को कहीं यहाँ पर स्थापित कर पाएंगे।
जी।
पहाड़ के परिप्रेक्ष्य में अगर दिल्ली के स्कूल की तुलना अगर हम लोग करना चाहेंगे तो इस पर्वतीय क्षेत्र में हमारे हम हमारे पास इस पर्वतीय क्षेत्र में कहीं पर भी अभी तक संचार की सुविधाएं नहीं है, तो हम कहाँ पर डिजिटल युग को बात कर सकते हैं।
सर, लेकिन अगर बात जी, अगर हरीश रावत जी की बात अगर की जाए, जी। जी।
वो मॉडल दिल्ली में अच्छा लग सकता है बजाय पहाड़ के।
जी। लेकिन सर सुनिए ना, हरीश रावत जी ने भी तो आम आदमी के पार्टी, आम आदमी पार्टी से प्रभावित होकर ही बिजली पानी फ्री करने का ऐलान किया है, क्योंकि बिजली पानी फ्री तो आम आदमी पार्टी का ही चुनावी हमेशा से ये बात वादा रहा है। अब हरीश रावत भी उसी वादे को कर रहे हैं तो क्या समझा जाए?
नहीं, वो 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 अपना उनका घोषणा पत्र है, कांग्रेस अपने घोषणा पत्र में रखने की बात करी थी।
जी। जी।
और जहाँ तक हरीश रावत जी की बात है, इससे पहले भी हरीश रावत जी ने वृद्धावस्था विकलांग पेंशन में बहुत सारी बढ़ोतरी करी।
जी। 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 जी।
हमने एक हज़ार रुपये कन्याधन यो, आपकी किसान पेंशन योजना दी, एक हज़ार रुपये हमने वृद्धावस्था पेंशन दी।
जी। जी।
हम एक परिवार के लोगों को एक हज़ार रुपये वृद्धावस्था पेंशन तक दे रहे थे, तो एक परिवार को लगभग लगभग तीन तीन हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता मिल रही थी प्रत्येक माह में।
जी। जी। जी।
तो ऐसी योजनाओं को हरीश रावत जी ने तो पहले ही कर रखी। अब हरीश रावत जी की एक सोच है कि भाई आने वाले सरकार, आने वाले समय में जब कांग्रेस सरकार आए अपनी घोषणा पत्र में, तो भाई हम लोग बिजली भी 200 यूनिट तक फ्री देंगे, पानी भी हम पचास लीटर तक हम लोग मुफ्त में देने की कोशिश करेंगे।
हम्म। जी। जी जी।
और अन्य
लेकिन सर ये है, ये जो ये जो वादे थे ये तो आम आदमी पार्टी के थे और बाद में कांग्रेस ने इन वादों को अपनाया है, तो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी से प्रेरित होकर ही तो इन वादों को उन्होंने अपनाया है।
नहीं, नहीं, नहीं ऐसा नहीं है। आम आदमी पार्टी अपनी बात रख रही है तो जनता के बीच में हम भी तो अपनी बात रख रहे हैं।
जी। जी। जी।
अब लोगों को लोकतंत्र में लगेगा कि भाई कांग्रेस की बात में मजबूती है, कांग्रेस काम करने वाली पार्टी है, तो कांग्रेस के लोग लोग लोगों की बात को जनता के बीच में ज़्यादा तवज्जो मिलेगी।
जी जी। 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 जी जी जी।
आम आदमी की अगर बात को लोग तवज्जो देने की कोशिश करेंगे तो लोकतंत्र है, इस लोकतंत्र में तो हम मना नहीं कर सकते कि भाई कौन किसकी ओर ज़्यादा जा रहा है, किसकी ओर ज़्यादा झुकाव है।
जी जी। जी।
लेकिन इस समय जो लोगों के बीच में कांग्रेस अपने मैनिफेस्टो को रखने की कोशिश करेगी वो शत प्रतिशत अमल में लाई जाएगी, ऐसा हम सबको विश्वास है।
जी। नए मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने कल जिस तरह से लड़कियों के, महिलाओं के पहनावे को लेकर बयानबाजी की है, उसे लेकर आप कितना क्या समझते हैं, आप क्या कहना चाहते हैं इस पर?
तो माननीय मुख्यमंत्री जी ने बड़ी नासमझी का जवाब दिया है, क्योंकि हम सब लोग इक्कीसवीं सदी की बात कर रहे हैं और अपनी सांस्कृतिक विरासत को, अपनी संस्कृति को बढ़ावा देने की बात करते हैं और तुलना हम लोग अपनी बेटियों की तुलना विदेशों से कर रहे हैं, दूसरी जगहों से कर रहे हैं।
जी। जी।
तो इस समय अगर हमारी बेटी कल्पना चावला बनना चाहती है, इस समय हमारी बेटी अगर एयर एयर स्पेस पे साइंटिस्ट बनना चाहती है, फाइटर बनना चाहती है, तो हमने तो उनको वहाँ को प्रेरित करना चाहिए।
जी। जी। जी।
अगर हम उसके कपड़े की ओर ही देखे रह गए तो हम लोग कौन सी सदी की ओर जीने की बात कर रहे हैं? ये हमारी संस्कृति नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
इस, इसको हमने मुख्यमंत्री जी का हमने कड़ा विरोध किया है कि भाई मुख्यमंत्री जी आपने जो शब्द कहे हैं, कहीं ना कहीं हमारी बहन बेटियों को आज आपको लग रहा है कि भाई मुख्यमंत्री जी ने ये बहुत गलत संदेश जो है उत्तराखंड में दिया है।
जी। बिल्कुल, उनके पहनावे से कैसे जज कर सकते हैं?
देवभूमि से अगर ऐसा संदेश जा रहा है तो पूरे भारतवर्ष में कहीं ना कहीं हमारे पहाड़ की लड़कियां, हमारी पहाड़ की बेटियां हैं, तो उनको कहीं ना कहीं चिंता लगी रहती होगी कि भाई हमारे मुख्यमंत्री जी ने कैसा शब्द दिया।
जी।
तो हम चाहते हैं कि भाई बहुत असंसदीय भाषा आपने यूज कर रखी है, बहुत गलत तरीके से आप इसका वो कर रहे हैं।
जी। सर, उत्तराखंड में मुख्यमंत्री का चेहरा बदलने का जो ये इतिहास रहा है, इसे लेकर आप क्या समझते हैं? क्योंकि सरकार किसी की भी हो, मुख्यमंत्री का चेहरा तो बदला जाता है।
ये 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 तो भारतीय जनता पार्टी की नाकामी है।
जी सर, कांग्रेस ने भी तो अपने चेहरे बदले हैं।
नहीं नहीं, कांग्रेस हम बताएंगे।
जी।
भारतीय जनता पार्टी, देखो लोगों ने लोकतंत्र में सत्तावन विधायक आपको दिए थे।
जी।
जब आपके पास एब्सोल्यूट मेजोरिटी हो गई, चार साल आपका मुख्यमंत्री बहुत अच्छा काम कर रहा था, चार साल बेमिसाल, चार साल बेमिसाल का आपके पोस्टर बैनर पूरे उत्तराखंड में लगे थे।
जी। जी।
और क्या ज़रूरत पड़ गई थी कि चार साल में आपने विधानसभा के सत्र के बीच में ही सत्रावसान करके त्रिवेंद्र सिंह रावत जी को बदलकर तीरथ सिंह रावत जी को मुख्यमंत्री बना दिया।
जी। जी।
और फिर बनाना ही था तो आपको इन सत्तावन, अपने सत्तावन विधायकों में क्या कोई ऐसा उपयोग करता हुआ विधायक नहीं लगा जिसको आप मुख्यमंत्री बनाते? एक राज्य में विश्वास के पात्र, एक राज्य में तीन तीन दो दो चुनाव ये जनता कब तक झेलते रहेगी?
विश्वास के पात्र। जी। जी।
क्योंकि ये नवोदित राज्य है।
जी।
इस उत्तराखंड की राज्य की परिकल्पना लोगों ने इसीलिए करी थी कि हम अपनी बहन बेटी को रोजगार दें, अपने नौजवान पीढ़ी के लोगों को कहीं ना कहीं एक अच्छा प्लेटफॉर्म दें, मंच दें।
जी। जी जी जी।
लेकिन आज 20 सालों के अंतर्गत जिस परिप्रेक्ष्य में उत्तराखंड के नवोदित राज्य की परिकल्पना उन हमारे जो लोग थे जिन्होंने राज्य आंदोलन में बहुत अच्छी भूमिका निभाई, उनकी परिकल्पना कहीं ना कहीं सीमित होते जा रही है, तो इसलिए हमको सोचना पड़ता है।
जी। जी। सर लेकिन 2014 में हरीश रावत को भी तो इसी तरह से मुख्यमंत्री बनाया, वो भी केंद्रीय मंत्री थे।
नहीं, ये तो ये तो सही बात है, लेकिन उस समय की परिस्थितियाँ, हमारे मुख्यमंत्री जी बीजो बहुगुणा जी वह दिल्ली चले गए पोलो खेलने के लिए, भाई उस पोलो खेलने के लिए चले गए, तो भाई लोगों में एक असंतोष था कि एक मुख्यमंत्री जब यहाँ इतनी बड़ी बाबा केदार में आपदा आई है और हमारे जिम्मेदारी ना लेते हुए वो दिल्ली दिल्ली में चले गए, तो कहीं ना कहीं लोगों को लगा और नेतृत्व नेतृत्व को भी लगा कि यार इस समय जिस समय उनको उत्तराखंड में रहकर
जी। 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 पोलो खेलने के लिए। जी। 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 जी जी। जी। जी जी। नेतृत्व की। तो सर उस वक्त विधायकों में से मुख्यमंत्री को क्यों नहीं बनाया?
उस पर ऐसा तो नहीं है, दिल्ली दिल्ली तो बना ही सकती है।
जी। जी जी।
और विधायकों से हम ये नहीं कह रहे कि भाई विधायकों से उस समय हरीश रावत जी की डिमांड
सर लेकिन अभी आपने जिस तरह से बीजेपी को कहा कि सत्तावन विधायकों में से एक भी आपने अपना मुख्यमंत्री के लायक चेहरा नहीं समझा।
भारतीय जनता पार्टी के अंतर्गत भाई चार साल बेमिसाल में मुख्यमंत्री के चेहरे तो सभी थे, बहुत सारे लोग दिल्ली तक लगातार दरबार में हाजिरी लगाते रह रहे थे, बहुत सारे भाजपा कांग्रेस से भाजपा में भी गए, वो भी मुख्यमंत्री की दौड़ में थे, चाहे वो सतपाल महाराज जी थे, चाहे वो यशपाल आर्या जी थे, दूसरे अन्य लोग थे, वो सब मुख्यमंत्री की दौड़ पर ही भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करी।
जी। जी जी। जी। जी जी जी। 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 जी।
तो राष्ट्रीय नेतृत्व ने उन पर भी विश्वास करना चाहिए था, उन पर भी विश्वास नहीं करा।
जी।
भाई हमारे नेतृत्व ने हरीश रावत जी पर विश्वास करा कि लोगों की डिमांड आज हरीश रावत जी है, तो हरीश रावत जी को लोगों ने संगठन ने दायित्व देकर उत्तराखंड में भेजा।
जी।
और भले ही उपचुनाव हुआ, लेकिन उपचुनाव में भी लोगों ने सिरोधारी करके हरीश रावत जी को बनाया। तो ये अलग अलग परिपाटियाँ नहीं है, परिपाटी दोनों एक ही हो सकती है कि भाई हाईकमान ही एक को बना रहा है तो हम नहीं मान सकते कि भाई ये अलग नज़रिए से हमने उसको देखा।
जी। सर News31 चैनल की तरफ से आप जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं आपके News31 चैनल के माध्यम से जनता को यही संदेश देना चाहता हूँ कि इस समय हम सब लोग उत्तराखंड राज्य में हैं और उत्तराखंड राज्य में हम सब लोगों ने कहीं ना कहीं भूमिका निभाई है उत्तराखंड राज्य के आंदोलनों में।
जी। जी।
तो आज जब आपका चैनल इस पर्वतीय क्षेत्र में काम कर रहा है, मैदानी क्षेत्रों में काम कर रहा है, तो यहाँ की जो हमारी ज्वलंत समस्याएं हैं, जैसे शिक्षा है, स्वास्थ्य है, सड़क है, इन सब समस्याओं को हम सब लोगों ने, चाहे हम किसी भी राजनीतिक दल के व्यक्ति हों, तो हम सब लोगों ने एक टीम भावना से इन क्षेत्रों की समस्याओं को मंच में रखने का प्रयास करना चाहिए और उनका समाधान करने के लिए हमने दलगत भावना से भी आगे उठकर एक टीम भावना से काम करने का पूरा प्रयास करना चाहिए।
जी। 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 जी।
और विशेषकर जब नौजवान पीढ़ी के लोगों पर हम सब लोग विश्वास करते हैं कि भाई ये नवोदित राज्य है, तो इस राज्य में बहुत सारी संसाधन हैं जिनसे हम लोग अपने रोज़गार के अवसरों को सृजित कर सकते हैं, तो उस ओर हम सब लोगों ने प्रेरित होना चाहिए बजाय सरकारी नौकरियों के, क्योंकि नौकरियां बहुत कम हैं।
जी। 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 बिल्कुल। जी।
लोग अपने रोज़गार के अवसरों को अगर सृजित करेंगे तो शायद हमारी आजीविका के इनकम भी बढ़ेंगे, पर कैपिटा इनकम।
जी। सर अपने रोजगार जैसे।
जैसे हम लोग पर्यटन के क्षेत्र में काम कर सकते हैं।
जी।
पर्यटन पिंडारी का बहुत अच्छा पर्यटन है।
जी।
हम लोग स्कूल पढ़ते थे, कॉलेज पढ़ते थे, तो उस समय महानगरों से बहुत सारे स्कूल के अपने टीम आती थी, स्कूल के अपने पैकेज आते थे, चालीस चालीस पचास पचास स्टूडेंट पिंडारी के ट्रैक पर आते थे, सुंदर ढूंगा आते थे, कफनी आते थे।
जी। जी। जी।
तो एक रोजगार का ट्रैक मिला रहता था। कहीं चाय बनती थी, कहीं लोग रुकते थे, कोई पोर्टर जाते थे, कोई घोड़े को लेकर जाते थे, तो कोई साथ में गाइड नेचर के तौर पर जाते थे।
जी, जी।
आज वो सब कम होते जा रहा है।
जी।
आज हो क्या गया, सोशल साइट पे ये सब चीज़ एक ही के पास आ पा रही, लेकिन वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे।
जी। जी।
तो जिससे ये सब क्षेत्र जो आज सीमित होते जा रहे हैं। तो हम लोगों ने डिग्रियां ली होती हैं, रोज़गार अगर नहीं मिलेगा, और इन एक सालों के अंतर्गत कोरोना के काल में भी आप देख रहे हैं, बहुत सारे लोग अपने घरों पर बैठे हैं कोरोना महामारी की वजह से।
जी। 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 जी, जी। जी। जी।
अगर आदमी अपने व्यवसाय को आगे नहीं बढ़ाएगा, अपनी परंपराओं को आगे नहीं बढ़ाएगा, अपनी संस्कृति को आगे नहीं बढ़ाएगा, तो हम कैसे देश के सामने अपने कल्चर को, अपनी सांस्कृतिक विरासत को आगे रख पाएंगे?
जी।
तो ये माध्यम है, अगर इन माध्यमों की ओर भी अगर हम लोग जाने की कोशिश नहीं करेंगे तो हम कैसे अपनी संस्कृति को बढ़ावा दे पाएंगे?
मतलब अपनी संस्कृति को बचाएं।
बढ़ाने के लिए हमको ज़रूर इन इन क्षेत्रों में भी आने की ज़रूरत है।
जी। जी, जी।
बजाय सरकारी नौकरियों में तो हम ठीक है, हम बाहर की विदेश की संस्कृति देख रहे हैं, देश की संस्कृति देख रहे हैं, दूसरे राज्यों की संस्कृति देख रहे हैं, हम अपनी संस्कृति को, अपने पर्यटन व्यवसाय को भी हम बढ़ाने की कोशिश करें।
जी, जी, जी।
हर क्षेत्र में नौकरियों के अपार संभावनाएं हैं, लेकिन नौकरियां तो एक या दो चार पाँच लोगों को मिलेगी।
जी।
तो News 31 चैनल का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आप इस पर्वतीय क्षेत्र के साथ साथ मैदानी क्षेत्रों की ज्वलंत समस्याओं को उठा रहे हैं और ऐसे ही मंचों से जब पहाड़ की समस्या उठेंगी, जो ज्वलंत समस्या उठेंगी, तो उनका आपके चैनल के माध्यम से जरूर निदान होगा, ऐसा हम सबका विश्वास है।
जी। जी। बिल्कुल।
और आने वाले समय में भी हम सब लोग चाहते हैं कि पर्वतीय क्षेत्रों में भी आप ऐसी अगर डिबेट वाद विवाद प्रतियोगिताएं भी कराते रहेंगे तो कहीं ना कहीं गांव की बहुत ज़्यादा ज्वलंत समस्या आएंगी, तो उनका आपके माध्यम से भी और चैनलों के माध्यम से भी जरूर निदान होगा, ऐसा हम सब विश्वास करते हैं।
जी, जी। बिल्कुल सर।
और मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर इतनी ख़ास बातचीत हमारे साथ करने के लिए और अपने आगे के प्लान्स बताने के लिए जो कि आपने चुनाव को लेकर कही और जिस तरह से आपने जन मुद्दों को लेकर बात कही, तो बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस खास बातचीत में जुड़ने के लिए। तो ये थे हमारे साथ ललित फर्स्वाण जी, जिन्होंने हमें बताया आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर उनकी तैयारियां और किस तरह से उन्होंने कहा कि वो जन मुद्दों को लेकर इस बार चुनाव में उतरेंगे और शिक्षा को, स्वास्थ्य को वो अपनी प्राथमिकता में रखेंगे। तो इसी के साथ आप देखते रहिए News 31 Uttarakhand. नमस्कार।
ग्रीनी सोलर एनर्जी लेकर आया है आपके शहर हल्द्वानी में एल्कलाइन वाटर प्यूरिफायर और सोलर एसी के साथ लाइट्स, जिससे आपको और आपके परिवार को मिलेगा नेचुरल मिनरल वाटर और 60 वॉट की लाइट्स में 6000 वॉट के बल्ब की जितनी रोशनी। तो अब आप भी पीजिए एल्कलाइन वाटर प्यूरिफायर के साथ प्रकृति जितना साफ पानी और घर लेकर आइए सोलर एसी और मज़े लीजिए कम पावर कूलर जैसे एसी का, जो कि आपके इलेक्ट्रिक बिल को 80% तक कम कर देगा।
जो वाटर इंटेक्ट होता है सेवन पी एच से ऊपर का वाटर बेस्ट होता है, जो हाइड्रोजन या नेगेटिव ओ आर पी के लिए ओ आर पी को अच्छा करता है, तो उस उस चीज़ के लिए अल्कलाइन के बहुत सारे फ़ायदे हैं।
सोलर एसी के साथ ही लाइट्स और अल्कलाइन वाटर प्यूरिफायर के लिए आज ही संपर्क करें। देवगुरु एंटरप्राइजेस, तीन पानी रोड, हल्द्वानी, नैनीताल। अधिक जानकारी के लिए कॉल करें नौ सात छः शून्य एक छः सात शून्य नौ शून्य पर।
हर खबर में होगी हमारी नज़र। खबरों से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।